इस कहानी का किस्सा भगवान कृष्ण के बचपन की लीला से संबंधित है। एक समय की बात है, एक फल विक्रेता बूढ़ी महिला वृंदावन में फल बेचने आई। जब नन्हे कृष्ण ने उन्हें देखा तो वह उनकी ओर भागे चले आए, क्योंकि उन्हें आम बहुत पसंद थे।
ये आम तो काफी स्वादिष्ट दिख रहे हैं, कृपया मुझे थोड़े से आम दे दीजिए ना।
अरे मेरे लल्ला, अगर तुम मुझे थोड़े से अनाज देते हो तो मैं तुम्हें खूब सारे आम दूंगी। अगर तुम्हारे पास थोड़े से अनाज है तो ले आओ।
ठीक है, मैं अभी जाता हूँ और थोड़े से अनाज लेकर आता हूँ।
फिर नन्हे कन्हैया घर की ओर दौड़े और कुछ समय बाद अपने हाथों में थोड़े से अनाज लेकर वापस उनके पास आए।
ये लीजिए, अब तो मुझे कुछ आम दे दो, मुझे आम बहुत पसंद है।
अरे मेरे लल्ला, ये तो बहुत कम है, पर कोई बात नहीं, मैं तुम्हें थोड़ा सा आम दे देती हूँ।
फल विक्रेता बूढ़ी महिला ने कुछ आम नन्हे कृष्ण को दिए और जब कृष्ण ने उन आमों को खाना शुरू किया तो अचानक से उन महिला के सभी आम सोने और आभूषणों में परिवर्तित हो गए। यह घटना वृंदावन के लोगों के लिए एक अद्भुत चमत्कार का साक्षी रहा और सभी ने कृष्णा की दिव्यता का साक्षात्कार किया। यह घटना हमें याद दिलाती है कि भगवान हमेशा अपने भक्तों को उनकी सच्ची भक्ति का परिणाम देते हैं और उनके हर एक कार्य में जन कल्याण निहित होता है।